तो यह भी question exam में काई बार पूछा दिया है कि correlation coefficient की minimum value है minus 1 है और maximum plus 1 मतलब इनीटे बीच fluctuate करेड़ा है अगर 0 से 1 के बीच आया तो positive correlation ऐसे समझ यह यह 0 यह minus 1 और यह plus 1 जीरो में independent हो जाएगा हो भी सकता है नहीं भी नहीं और इधर को positive correlation और कहीं एट दौर के बाद जैसे 60-70% से ज्यादा अब 70% का मुला है 0.7 हुआ नहीं ऐसे fraction में तो 70-80% से ज्यादा अगर इधर को आर चल रहा है तो यह highly correlated पॉजिटिव में और ऐसे 77% से इधर को चल रहा है तो highly negative correlation ऐसा 70 कोई boundary कहीं लिठी नहीं है लेकिन हम यह मानते हैं कि इस टाइप कर आ जाए 50% से ट्रापी ज्यादा ही होना चाहिए तो बहुत हाइप को रिलेशन है बहुत हाइप को रिलेटेड है मिकला है चलिए तो आप ऐसे भी ट्रेश सकते थे कि जो आर एट्स वाई था इस मॉड़ इस लेस्ट इन इक्वाद वन तो नुमेरिटल वैल्यू वन से ज्यादा नहीं हो से ते आर की इस्टा प्रूप रहते हैं चलिए तो हम दो वैरियेबल माल लेते हैं एट्स और वाई लेट एट्स और वाई वाई वे टू वेरियेबल्स विद मेंस एट्स बार और यवाई बार रिस्पेक्टिवटे एट्स बार रिस्पेक्टिवटे एट्स बार अच्छे ये बताएए अगर मैं एट्स माईनस एट्स बार को ने एट्स दे इसमाल लेता हूँ रसी वाई माईनस वाई बार को वाई दे इसमाल लेता हूँ तो सो और एट्स देश माल लेता है एट्स देश मैनस वाई देश स्वेर विल भी नॉन नेगिटिव कि इसी वी रियल नंबर का होल स्कॉयर कर रहे हो तो वह नॉन नेगिटिव यह आएगा इसमें त्या बड़ी वाई देश हैं कि लिए रहे हैं सब्सक्राइब कर दो कि एट्स दैस वाई डैस हैं और मैंने लिनियर कॉमिनेशन ले लिया एट्स दैस माइनस वाई दैस तो चिसी जाभी होल स्पर करोगे तो नॉन नेगिटिव आएगा ना यह ठीटेटिव यह सर अच्छा लेटिव दैस मोगे लिए लेटिव इस टा हुल स्पर कर। टुर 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 टू प्ले छिए आज आज कर शी इताश जी नड़ाने हमें यूट जूज मैं अज़ा है चिकार फिर्टेशलिक नड़ाने मैं ये लन्यकार्ण ये धन्यक्याब है कि इस्टों कोई नया वेरियेबिल इंट्रडूस्ट रहूं मैं इसमें कि इस्टों सॉल्म करेके चालेज सकते हैं कोई आइडिया यह भी नन्युटिटिव आइड यह नहीं आइसे लिजी सकते हैं हलो इस्टों सॉल्म कर लेते हैं चाहिए यह यह कि इस्टों स्टों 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 स्रफजु Che greater than or equal to 0. ये थी दिया? Yes, sir. A square expectation of x dash square expectation of y dash square minus 2A expectation of x dash y dash greater than 0. I say tell it. वाच्छा इस्कोब वाँ कर ले? ये तो real number ले रठाम है तो थोड़ा सा manipulation कर लेते हैं लेतास put k equal to expectation of x dash y dash upon expectation of x dash square etc. greater than ये रख ले रहा है? in one ये कोई भी real number है और ये भी दो expectation है, तो दो constant term है, उन्टरा ratio है, तो थोड़ा सा manipulation किया, इससे क्राई तरी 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 के होंगे, और भी तरी के मिल जाएंगे आप लो, box में, तो in one we get, ये रट ले जिए, तो चैमिला देखो, पहले में a square है, a square कम लोजेगर, expectation x dash y dash, from whole square, upon expectation x dash square, trisquare, into expectation of x dash square, फिर expectation of y dash square, minus 2a, 8 जो फिर रोई, तो ये expectation of x dash y dash, formula बनाना है है उसको, बस इतना समझिएगा, the whole square, upon expectation of x dash square, and that is greater than equal to 0, ये होगे, expectation of y dash square, minus, ये देखो, पहली टाम और लास्ट तरम 80 है, तुम देखो भी रहा है, इससे ये power कर जाएदी है, ये सर्, तो मैं उधर बेन देता हूँ, इसको, तो बचे रहा है, एक ही बार बचे रहा है, तो expectation of x dash y dash, whole square, upon expectation of x dash square, इसको भी left ले जाता हूँ, तो ये हो जाएगा, expectation of x dash y dash, अरे यार, प्लाइट रही तो इसने अपने आप पर दिया, अब उपर लिख रहा हूँ, बच्छो, इस तो इरित्रफ लाखे less than equal to 1 कर सकते हैं, सब, e-t power y dash square भी नीचे ले आओ, तो आपके पास च्याप्रूफ पूड या, r x y square less than equal to 1, r x dash y dash मतलब, तो उससे क्यापरट पड़ता है, जो x dash y dash में होड़ा होई, x y में भी होड़ा correlation coefficient हो, हमने पिछले lecture में पढ़ा है, बच्चो ये समझ में आया न, लास्ट में, चुछ ये r x y का formula बन जाए, इस पर रूट ले लिजिए न, तो mod r x y less than equal to 1 अजाए, बाट्ची जोती और पिजोस आप लोगों को समझ में आया ये, या नि, ये सर आगे, चले, ठीट हो गया बच्चो, ये important results में से थे, 2-3 हमारे, अब हम questions पर आते हैं इस्टे बाद, question कैसे पर रहें इस्टे, तो एकरा सवाल हम लोग नोज करते हैं, ये आपके पास, actually, साइद ये question जो दिया हुआ, मैं रिस्टे बाट, husband और wife की age ता दे रखने, तो ट्रम एज में अड़ा साधी है, तो दोनोटी एज, रिलेटिवली ट्रम ही होने टे चांस रहते हैं समाज में, और ये ज्यादा होगी तो ज्यादा, कितना correlation है इनमें, ये पूछा डिया है, अब आप, देखे में, calculation तो नहीं करने वाला, ट्रेडिशनली करोगे, तो बहुत लंबा जाएगा, इसना सबसे अच्छा तरीटा ये है, आप इसमें छोटा बना लो चीज़ूंके, एट्स वाले सिरीज में, बीच में, थर्टी को मीन मालनें, एजियोंडिमीं, हलो, तो इस्टो यू मालनो, अपोन एज नी टर पाएंगे न, एज टितना टरोगे, गड़बड़ हो जाएगी, जो अंतर है वो, हाँ, तो एज मत परो, खाली ये वाला टर लो, ने तो बहुत बड़ी चेल्कुलेशन हो जाएगी, एज वो टरोगे, एट्स मान, एट्स बार तो, ऐसे ही, वाई माइनेस फिर कितना हरना पड़ेगा, वाई में, जरूरी नहीं है, जो डेटा आपको दिया हुआ है, वही टरो, ऐसा कहीं नहीं लिखा था, कि जो ए है, वो A और B, वो टेबिल में से ही वैल्यो लेनी है, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, तो मैं सिंपल जो बुट में उठा रहा है, वो में उठा लेता हूँ, तो यूची, मुझे टेल्कुलेशन वैसे भी निटरना, ये मना लो, तो अब आपके पास, यू और B क्या हो जाते हैं, फ़ले ये देख लेते हैं, तो एट्जाम में आप जब बनाएं गे बच्चों, तो टेबिल ऐसे बनाएए जाओ, इसमें X, इसमें Y, इसमें U, इसमें B, इसमें आपको टेटर चाहिए था, यू स्क्वेर, इसमें पूरी टेबिल बनाने पड़ेगी, इसमें टाइम रेडिटर बनाने में, आप जब वैल्यू रट्पूड रिटर करके, तो मैं नीचे बताएता हूँ आपको, सिड्मा U, जीरो आ रहा है, ये तो बहुत अच्छी बात है, जितना छोटा आज है, सिड्मा U स्क्वार, 138, सिड्मा V स्क्वार, 164, चल्कुलेटर अलाउट नहीं, अबरादी हंड़ेटी जा, सिड्मा U V, 123, ये हमारे पास है, तो U बार कैसे नहीं टालेंगे है, U बार क्या हुआ, सिड्मा U अपॉन N, जितना भी वैल्यू दे रिटी है, कित्ती वैल्यू जें, 12345678910, तो 0 अपॉन 10, 0, V बार, सिड्मा V अपॉन N, ये भी 0, ये यहाँ 0 होड़ गया, हर बार नहीं हो पाएगा, तो अब आपके पास, जो फर्मूला था, टोरेलेशन टाव वो लड़ाना, तो R, XY मतले टिन, वो UV थे बराबर ही होना है, तो, 1 अपॉन N, सिड्मा UV, जितना भी है, मैनेस U बार V बार, वो असान है, टेल्कुलेशन, दो तिन फर्मेट के फर्मूलों के, जो भी लड़ाना चाहिए, आपको, वोन अपॉन N, N 10 है इस बार, सिड्मा U स्क्वेर, मैनेस U बार स्क्वेर, ऐसी दूसरा, वोन अपॉन N, सिड्मा V स्क्वेर, मैनेस V बार स्क्वेर, यू बार, V बार 0 है, N 10 है बच्चो, बाटे तेनों चीज़ें दे रखी है, यह 0.82 आ रहा है, इस्टा मतलब हाँ, यह डेटा कहता है, जो दिया हुआ है, कि 82% केसेज में, ऐसा होता है, कि साधी टेवर्ट, और लड़ची टी एज ज्यादा है, तो लड़ची टी एज भी ज्यादा ही है, मलब यह positively correlated है, दोनों की एज ज्यादा हो डिया, दोनों की एज ठम हो, और वो normal perception, आपको वैसे भी पता ही होता है, समाज में, मैं समझा पाया आप लोगों को, question, Yes, sir. तो बच्चो questions जो है, वो करने में मैं अमेशा वैसे भी बहुत ज्यादा interested नहीं रहता है, उस्टे बज़ाए मुझे, मुझे लगता है ची, conceptual clarity हो, तो ज्यादा अच्छे, लेचिन, question करोगे नहीं, तो फिर आड़े चीज़ें समझ में कैसे आएंगी, ये भी जरूरी है, तो आप लोगों से आज expect कर रहा हूं मैं, तो दिन भर मैं, ट्रम से तो पाँच question, correlation coefficient के कर लीजिएगा, Pearson coefficient ने टालियागा, ट्राल Pearson coefficient, तो आज मैं आप लोगों को इतना ही तरा रहा हूं इसमें, नेट्स क्लास में, मैं कुछ और आपके बाद, सोटे सोटे questions होंगे, और फिर correlation, Spearman coefficient है भी, और rank correlation कहते हैं उसको, और उस्टे बाद हम regression की ओर जाएंगे, इस्टे कुछ results और हैं, ट्रंसप्चुल, ये table वाले question बच्चों मैं ने टरा पाँगा, चुछी मुझे इसमें कोई interest नहीं है, लेकिन ये exam में तो आई जाते हैं, तो आप से requested, चार पांस question आप करिए इन्हें, और अगर मुझे भी PDF भेज देंगे, तो मैं ट्रोप में भेजता हूँ, औरों का भी भला हो जाए, ऐसा करिए इसा,